आज मैं आया हूँ साइट विजिट पे और आप देख सकते हैं इस mistri ने और ठेकेदार ने दोनों मिलकर के क्या कलाकारी की है। दोस्तों क्या है कि मकान तो एक बार बनना है और अगर मकान बनवा रहे हैं आप तो थोड़ा पैसा ख़त्म कर रहे हैं तो आप भी थोड़ा इतना ध्यान रखें कि मटेरियल सही तरीके से लग रहा है कि मकान में मजबूती आ रही है या ऐसे ही ठेकेदार को पैसे देते जा रहे हो, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको बल्कि आप खुद देखना कि क्या मिस्टेक की है इन्होंने, एक दो नहीं बल्कि ऐसी बहुत मिस्टेक दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस कॉलम को आप देखें, ठीक है। कॉलम में क्या होता है कि पहली बात तो इसकी जो चारों छड़ हैं वो चारों कोनों पे होनी चाहिए। जब इसकी छड़ में चारों छड़ एक चारों कोनों पे होगी, इस पे लोड पड़ेगा। पूरे मकान का लोड क्या होता है दोस्तों कि कॉलम पे आने वाला है। जो दीवारें हैं ना, दीवारें तो एक पर्दे का काम करती हैं, ठीक है। अगर कॉलम आपका मजबूत होगा, अगर आप चिना इस फाउंडेशन के ऊपर चार इंची की भी दीवार दोगे तब भी पे कुछ नहीं होने वाला है। लेकिन अगर आपका कॉलम कमज़ोर है तो आने वाले भविष्य के लिए आपका मकान भी कमज़ोर होने वाला है। और दोस्तों मटेरियल तो पूरा लगना ही लगना है, ठीक है। तो क्यों ना अच्छी किसी ठेकेदार को काम दें। आप देख सकते हैं कि एक छड़ यहाँ होनी चाहिए, एक यहाँ होनी चाहिए और यहाँ और यहाँ, जैसा कि इस कॉलम में है, ठीक है। लेकिन भाई साहब ने क्या कलाकारी की है कि इसकी दोनों छड़ तो यहाँ पे हैं, ठीक है, और एक छड़ यहाँ पे, दोनों छड़ यहाँ पे हैं, ठीक है, दो इस तरफ और दो इस तरफ। हालांकि यहाँ पे यहाँ पे भी नहीं है और ये पूरा खाली पड़ा हुआ है। अब इसको, अब ऐसा तो है नहीं है कि यहीं तक जाना है, ये कॉलम ऊपर तक जाएगा क्योंकि ये फाउंडेशन का काम है तो ऊपर तो जाना ही है। तो अब क्या करेंगे, इस कॉलम को कॉलम ला के रख देंगे और तार से घस देंगे ऐसे करके, ठीक है, तार से घस देंगे। और जब मा, मा, मकान मालिक नहीं रहेगा ना तब फर्मा लगा के भर देंगे। कौन देख रहा है, कुछ नहीं देख रहा, लेकिन देख तो नहीं रहा है कोई, लेकिन कमज़ोर तो हो रहा है मकान। लेकिन तो दोस्तों अगर अब मैं आपको क्या बताऊं, ऐसे और भी आपको दिखा रहा हूं। आप अपना मकान बनवा रहे हैं तो किसी अच्छी mistri से बनवाएं और आप हमारी टीम से भी कांटेक्ट कर सकते हैं मकान से रिलेटेड कोई भी जानकारी के लिए। और आपका घर बनेगा ऐसा कि हर कोई बनवाना चाहेगा आपके जैसा। और एक और देखो इसमें लो, और कमी कुछ रह गई हो तो भाई साहब ने इसमें क्या है कि पहली बात तो वाइब्रेटर चलाया नहीं है और शटरिंग भी सही से नहीं लगाई, तो ये छड़ गई है यहाँ तक, और इसकी देख लो अभी ये यहाँ तक हो गई है। अब इसमें क्या है, पानी बरसेगा तो, तो पानी तो जंग लगना उसमें चालू हो गया है। और ऐसे कितने दिखा दूँ, अगर एक गलती होती मान लो हो गई गलती, कोई दिक्कत नहीं है। आप इस कॉलम में देख लो, तो ये सब क्या है दोस्तों, आपका पैसा लग रहा है ना, तो आप उसे सही जगह पैसा लगाएं और अच्छी तरीके से कंस्ट्रक्शन का काम करवाएं, ठीक है। और दोस्तों आप कमेंट्स बॉक्स में हम मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मकान से रिलेटेड कोई भी जानकारी के लिए, ठीक है। इसमें अब समझ लो कि इसमें क्या है कि इन्होंने शटरिंग का नहीं लगाया, इसमें क्या है कि देखो गुम्मा कर दिए, बोरी लगा दिया, कहीं कुछ हो गया। दोस्तों जो मकान बनने का तरीका होता है ना, वो क्या होता है कि सबसे पहले कॉलम बनाओ। कॉलम बनाने के बाद अगर आपका कॉलम मजबूत है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कॉलम बनेगा, इसके बाद आपको बन जाएगा चिनाई होगी तो फिर चिनाई तो होती जाएगी। कॉलम अब देखो छड़ भी लगी हुई है, अब इसमें देख लो इन भाई साहब की, ये मान लो चलो ठीक है, जैसे मान लो यहाँ पे ट्रैक्टर निकला होगा तो हो गई होगी ये छड़ टेढ़ी, लेकिन छड़ टेढ़ी हो गई वो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन छड़ है कहाँ कहाँ वो प्रॉब्लम है, ठीक है। तो मतलब ये क्या है, किस तरीके से जाल बन रहा है, क्या हो रहा है, सब ऐसे ही चल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आप ज़रूर ध्यान दें, और इसमें आपको मैं और भी मिस्टेक दिखाता हूँ, और भी देख सकते हैं। ये नीचे तो हर में छड़ी छड़ निकली हुई है, हर में, इसमें भी देख लो। तो दोस्तों आप इस तरीके का, इस तरीके से बचें।